अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए chocolate birthday cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसकी बहुत ज़्यादा फरमाइश थी मेरे पास और आज से हमारा baking week स्टार्ट हो रहा है, तो पूरे एक वीक तक आपको baking की वीडियोस देखने को मिलेंगी। जो भी आप लोग देखना चाहते हैं मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, वो मैं आप लोगों के लिए ज़रूर, जिस चीज़ की ज़्यादा फरमाइश होगी वही मैं आपको बनाना सिखाऊँगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत आसान और बहुत इंटरेस्टिंग सा केक है ये और सबको बहुत पसंद आएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसके लिए मैंने लिए हैं दो अदद अंडे और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी चीनी। पिसी हुई चीनी है 50 ग्राम्स के बराबर, कप में मेजर करेंगे तो वन थर्ड कप के बराबर है ये। और इसको हमने विप्ड करना है, अच्छी तरीके से बीट करना है इसको मशीन की मदद से तकरीबन दो से तीन मिनट तक, जब तक ये अच्छा फ्लफ़ी नहीं हो जाता। देखिए फ्लफ़ी हो गया है। और इसके अंदर हमें हमें चाहिए होगा मैदा। मैदा मैंने लिया है फिफ्टी ग्राम, आधे कप के बराबर है। आधे कप में से वन टेबल स्पून को माइनस कर दीजिएगा। इसके अंदर ऐड किया one four teaspoon baking powder, cocoa powder add करेंगे वन टेबल स्पून और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। आप लोग चाहें तो छान भी सकते हैं इसको। इसको हम साइड पे रखेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे चॉकलेट एसेंस हाफ टी स्पून। आप लोग चाहें तो वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। और इसको हल्का सा बस मिक्स करूँगी। उसके बाद ये हम अपने ब्लेड्स हटा देंगे और मैदा इसके अंदर ऐड करेंगे। आधा डाला है मैदा और इसको हम फोल्ड कर लेंगे। हल्के हाथ से आपने फोल्ड करना है। यहाँ पे मैं आपको फॉरवर्ड करके दिखाती हूँ तो आप लोगों को लग रहा होता होगा बहुत तेज़ तेज़ मैं कर रही हूँ, जबकि मैं बहुत हल्के हाथ से और बहुत आराम से कर रही होती हूँ इसको फोल्ड। और बाकी का जो बचा हुआ मैदा था वो भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसको हम फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। लास्ट में हम ऐड करेंगे इसके अंदर ऑयल टू टेबल स्पून और इसको भी हमने फोल्ड कर लेना है अच्छी तरीके से। अच्छा, ओवन मैंने ऑन कर दिया था 180 डिग्री पे, 10 मिनट पहले ही ऑन किया था। प्री हीट टाइमिंग है इसकी 10 मिनट। कोई भी चीज़ आप लोग बेक करें 10 मिनट से ज़्यादा उसको प्री हीट नहीं किया करें। और और एक मैंने मोल्ड ले लिया है, सिक्स इंच का मोल्ड है, फाइव टू सिक्स इंच के मोल्ड में ये केक बन जाएगा। और ये एक पाउंड का केक है। इसको मैंने ग्रीस करके डस्ट कर लिया था मैदे से अच्छी तरीके से। और इसको हम बेक करेंगे 180 डिग्री पे, तकरीबन 15 से 20 मिनट में ये बेक हो जाएगा। और आप लोगों ने इसको बेक करना है तो ओवन का मैं आपको बता दूं कि आपने मिडिल रैक पे रखना है इसको और नीचे की रॉड को ऑन करना है, ऊपर की रॉड को ऑन नहीं करना होता है।
तो देखिए ये बेक होकर आ गया है। मेरे पास ये पंद्रह मिनट में बेक हो गया था, इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। और अब हम इसकी आइसिंग बना लेते हैं। इसके लिए मुझे चाहिए होगी whipped cream, कोई भी ब्रांड की आप लोग ले सकते हैं। एक कप ली है, टू फिफ्टी ग्राम्स के बराबर है ये। और इसको हम व्हिप करेंगे अच्छी तरीके से। दो से तीन मिनट में बहुत अच्छे से व्हिप्ड हो जाती है। और whipped cream की जो वीडियो है मेरे पास, जो डिटेल वीडियो है, इसका मैं आई बटन में लिंक ऐड कर दूँगी, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए इसके लिए हमें थोड़ी सी हार्ड पीक्स चाहिए होंगी, थोड़ा अच्छा से आपने इसको व्हिप करना है। इसके बाद हमें चाहिए होगा चॉकलेट सॉस। इसका मैं आपको बता देती हूँ, चॉकलेट सॉस मैंने बनाया था, 200 ग्राम मैंने ली थी chocolate, half cup milk add करके उसको मैंने मेल्ट कर लिया था, हल्का सा पका लिया था। और ये इस वक्त ठंडा हो चुका है तो वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। क्रीम के अंदर कभी भी कोको पाउडर ऐड नहीं करते, और करते भी हैं तो उसका तरीक़ेकार थोड़ा अलग होता है। डायरेक्टली पाउडर फॉर्म में ऐड नहीं करते, नहीं तो वो मुंह में आता है और वो अच्छा नहीं लगता। इसके बनिस्बत आप लोग ये चॉकलेट ऐड करेंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा होगा और बच्चे बहुत इंजॉय करेंगे। बच्चों को तो वैसे भी चॉकलेट्स पसंद होती है, बच्चों को और बड़ों को। और मैंने इसमें थोड़ा सा चॉकलेट सॉस और ऐड किया है और इसको मिक्स कर लेंगे हम मशीन की मदद से, या फिर आप लोग चाहें तो हैंड विक्स से भी इसको मिक्स कर सकते हैं अच्छी तरीके से। तो ये देखिए रेडी हो गया है। जितना भी चॉकलेटी रखना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप लोग रख सकते हैं। अब थोड़ा सा मैंने दूध ले लिया है आधा कप के बराबर, इसमें थोड़ा सा मैंने चॉकलेट सॉस ऐड किया है। ये दूध को हम सोक करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, केक सोक करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो इसको भी हमने चॉकलेटी बना दिया है। एक केक प्लेट ले ली है और केक को मैंने निकाल के कट कर लिया था सेंटर में से। एक पीस ले लेंगे और बहुत अच्छा तैयार हुआ था केक हमारा। थोड़ा सा क्रीम लेंगे, उसको हम सेंटर पे लगाएंगे केक बेस के, और केक को केक को हम इसके ऊपर रख देंगे और हल्का सा प्रेस कर दिया है ताकि वो स्टिक हो जाए। अब केक को हम सोक कर लेंगे अच्छी तरीके से। इस केक को सोक करना ज़रूरी होता है। और उसके बाद हम क्रीम ले लेंगे, वो इसके ऊपर रखेंगे। कम या ज़्यादा आपकी अपनी मर्ज़ी है, जैसे आप लोग बनाना चाहें बना सकते हैं। कुछ लोग ज़्यादा क्रीम ऐड करते हैं, कुछ लोग कम। और इसको मैंने स्पैचुला की मदद से, सॉरी पैलेट नाइफ़ की मदद से इसको फैला लिया है इस तरह से। उसके बाद जो चॉकलेट सॉस था वो ले लेंगे, वो थोड़ा सा इसके ऊपर ऐड कर देंगे इस तरह से। सॉस ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे चॉकलेट चिप्स। तो चॉकलेट चिप्स मैंने ले लिए हैं, उसको ऐड कर देंगे। तकरीबन टू टू फोर टेबल स्पून के बराबर लिए हैं, कम या ज़्यादा, जैसे आपको ज़्यादा चॉकलेट पसंद है तो आप लोग ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी क्रीम लेंगे, वो इसके ऊपर लगाएंगे ताकि जो हमारा दूसरा लेयर है केक की वो इसके ऊपर स्टिक हो जाए, इसलिए इसके ऊपर क्रीम लगा के हमने हल्का सा इसे कवर कर दिया है। दूसरी लेयर हम रख देंगे केक की और इसको भी हम सोक कर लेंगे ऊपर से।
सोक करने के बाद इसकी साइडों पे जो क्रीम निकली हुई है उसको हमने लेवल कर देना है इस तरह से, या आप कह लें इसको हमने क्रम कोट कर देना है। हल्की हल्की सी क्रीम ले, ले लेंगे हम और इसको क्रम कोट कर देंगे। जितने भी क्रम्स हैं वो सारे इसी के ऊपर स्टिक हो जाएंगे। इसको क्रम कोट करना कहते हैं। बहुत हल्की सी क्रीम लेते हैं और इसको चारों तरफ से आपने सिक्योर कर देना होता है केक को। हल्की हल्की सी क्रीम लेके आपने केक की वॉल्स पे इस तरह से लगा देनी है, बहुत हल्के हाथ से। उसके बाद हम लोग ले लेंगे थोड़ी सी और क्रीम, उसको हम रखेंगे टॉप पे केक के और इसको हमने फैला देना है इस तरह से पैलेट नाइफ़ से, और टर्निंग टेबल को आप लोगों ने घुमाते रहना है। अच्छा, ज़रूरी नहीं है आपके पास टर्निंग टेबल हो तभी आप ये केक बना सकते हैं, बगैर टर्निंग टेबल के भी आप लोग बना सकते हैं केक। और देखें जो साइडों की क्रीम है उसको बस मैं लेवल कर दूँगी अच्छी तरीके से, स्मूथ कर रहे हैं। और लास्ट में थोड़ी ज़्यादा क्रीम लेके जिस जितने भी क्रम्स होते हैं उसको हम कवर कर देते हैं इस तरह से। और लास्ट में हम केक को स्मूथ करेंगे। तो ये मैंने ली है सिम की जैकेट, इसको मैंने धो लिया था अच्छी तरीके से और इसके बाद इसकी मदद से मैं इसको अच्छे से स्मूथ कर लूँगी। बस टर्निंग टेबल को आपने घुमाना है, इसको स्लांट करके आपने रख देना है साइड पे, ये खुद ही खुद स्मूथ हो जाएगा। और ऊपर से जो क्रीम रह गई है उसको हमने पैलेट नाइफ़ की मदद से हटा देना है, जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसको हटा देंगे। और ऊपर जो लाइंस बनी हुई हैं उसको भी हमने ख़त्म करना है, तो वो मैं बताती हूँ आपको कैसे करेंगे। पहले आपने ये जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसको हटा लेना है, उसके बाद पैलेट नाइफ़ को धोना है, अच्छे से साफ़ होनी चाहिए और हल्के हाथ से वो जो लाइंस बन गई हैं उनको आपने स्मूथ कर देना है, बहुत हल्के हाथ से, तो आपका स्मूथ सा केक रेडी हो जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, हमें चाहिए होगा नोज़ल। ये स्टार नोज़ल है और ये जो पूरे पैकेट्स के साथ जो नोज़ल मिलते हैं ना वो है, तो इसका कोई नंबर नहीं है, ये नॉर्मल साइज़ का नोज़ल है, वो ले लेंगे। और इसको मैंने पाइपिंग बैग में ऐड कर दिया। बाकी की जो क्रीम बची थी वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे इसके रोज़ेस बनाने के लिए या ड्रॉप्स लगाने के लिए। तो इस तरह से हमने ये ड्रॉप्स लगा देने हैं। पहले एक लगाएंगे और उसी के सामने से दूसरा लगाएंगे। इससे क्या होता है, आपका अंदाज़ा बिल्कुल सही रहता है। अपोजिट साइड पे आप इस तरह से लगाते रहते हैं। और जो बाकी का सॉस बचा है वो हम सेंटर में डाल देंगे इस तरह से। अच्छा, मैं मुझे अंदाज़ा है तो मैं प्याली से ही डाल रही हूँ, तो आप लोग चाहें तो इसको पाइपिंग बैग में ऐड करके भी डाल सकते हैं ताकि आपसे गलती ना हो और फिनिशिंग से डले। तो मैं इसके कॉर्नर्स को भी कवर कर दूँगी इसी तरह से। ये देखिए, तो इसी प्रैक्टिस की बात होती है। बस इसके ड्रॉप्स इस तरह से गिर जाएंगे जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं और केक को बहुत अट्रैक्टिव बना देते हैं।
थोड़े से चॉकलेट चिप्स ले लेंगे, इन ड्रॉप्स के ऊपर हम लोग रख देंगे चॉकलेट चिप्स। अगर आप लोगों के पास चॉकलेट चिप्स नहीं हैं तो आप लोग चॉकलेट को क्रश करके भी यूज़ कर सकते हैं। सेंटर में भी थोड़े से चॉकलेट चिप्स ऐड कर दूंगी, इससे केक बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। और आप लोग चाहें तो अगर किसी की बर्थडे पे बना रहे हैं आप ये केक, तो आप इस पे हैप्पी बर्थडे भी लिख सकते हैं। मैंने इधर चॉकलेट चिप ऐड कर दी है, मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। इसको ठंडा करिएगा एक एक से दो घंटे के लिए, उसके बाद आपने इसको कट करके सर्व कर देना है। ये देखिए बहुत सिंपल सा केक था। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो और समझ में भी आई हो ये रेसिपी। बहुत आसान सी रेसिपी थी, तो इसको आप लोग जल्दी से फॉलो कर सकते हैं, अपने बच्चों की बर्थडे पे बना सकते हैं या कोई भी ओकेजन पे बना सकते हैं इस केक को। तो ये देखिए इसकी लेयर्स कितनी अच्छी आई हैं। और चॉकलेट तो सभी को पसंद होती है। chocolate cake आप किसी भी एज ग्रुप के लिए बना सकते हैं, बच्चे बड़े सभी खाते हैं शौक़ से। अगर आप लोग ये यम्मी सी रेसिपी ट्राई करें तो इसकी एक पिक्चर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, Instagram पे मुझे टैग कर दिया करें। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।